नमस्कार, next ias हिंदी में स्वागत है। टॉपिक ऑफ द डे में आज बात करेंगे लोकसभा में पारित हुए विधेयक पर। साथियों, जीएस पेपर टू के अंतर्गत ये पॉलिटी सेक्शन में कवर होगा। लोकसभा ने हाल ही में ध्वनि मत से वित्त विधेयक 2024 को पारित किया। वित्त विधेयक यानी Finance Bill के विषय में और बात कर लेते हैं। सदन ने सरकार में अगले वित्तीय वर्ष में चार महीनों के खर्चों को पूरा करने के लिए अधिकृत करने वाले विनियोग विधेयक यानी Appropriation Bill को मंजूरी दे दी है। आप जानते हैं कि विनियोग विधेयक सरकार को किसी वित्तीय वर्ष के दौरान व्यय की पूर्ति के लिए भारत की संचित निधि से धनराशि निकालने की शक्ति देता है और संविधान के अनुच्छेद 114 के अनुसार सरकार संसद से अनुमोदन प्राप्त करने के बाद ही संचित निधि से धन निकाल सकती है। निकाली गई राशि का उपयोग वित्तीय वर्ष के दौरान वर्तमान व्यय को पूरा करने के लिए किया जाता है। विनियोग विधेयक कानून का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है जो सरकार को वार्षिक बजट में अनुमोदित सार्वजनिक धन खर्च करने के लिए अधिकृत करता है। यह खर्च के लिए सरकारी अनुमोदन की आवश्यकता के द्वारा जवाबदेही और पारदर्शिता सुनिश्चित करने में सहायता करता है। भारत की संचित निधि से अनाधिकृत निकासी को रोकता है। निचले सदन यानी लोकसभा ने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के लिए एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए की बजट को मंजूरी दे दी है। अब बात करते हैं वित्त विधेयक Finance Bill की। वित्त विधेयक एक धन विधेयक होता है, जैसा कि संविधान के अनुच्छेद 110 में परिभाषित किया गया है। इसे केंद्रीय बजट प्रस्तुति के बाद प्रतिवर्ष लोकसभा, जो संसद का निचला सदन हो, लोअर हाउस होता है संसद का, में पेश किया जाता है। कराधान मीन्स टैक्सेशन, व्यय और अन्य वित्तीय मामलों के लिए सरकार के बजटीय प्रस्तावों का परिणाम होता है, रिजल्ट होता है। नए कर लगाने, मौजूदा कर ढांचे में संशोधन या परिवर्तन या संसद द्वारा अनुमोदित अवधि से आगे के प्रस्ताव या मौजूदा कर ढांचे को जारी रखने के सरकार के प्रस्ताव इस विधेयक के माध्यम से संसद में प्रस्तुत किए जाते हैं। वित्त विधेयक के साथ एक ज्ञापन भी संलग्न होता है जो कि इसमें शामिल प्रावधानों की व्याख्या होती है। वित्त विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, UPSC prelims examination में कथन में बहुत सावधानी पूर्वक डाल देता है कि यह लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पेश किया जा सकता है, तो वहां पे आप भ्रमित मत होइएगा, ये केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है। हालांकि राज्यसभा विधेयक में संशोधन की सिफारिश कर सकती है, लेकिन उसमें किसी भी तरह का परिवर्तन या बदलाव नहीं कर सकती, वो अधिकार लोकसभा को ही है। कानून बनने से पहले इसे संसद के दोनों सदनों से अनुमोदन की आवश्यकता होती है। विधेयक को पेश होने के 75 दिनों के भीतर संसद द्वारा पारित करना होगा, यानी ढाई महीने के अंदर आपको पारित करना होगा, तभी कानून का रूप धारण कर पाएगा। 75 दिनों का मतलब होता है लगभग ढाई माह। अब बात कर लेते हैं वित्त विधेयक या Finance Bill 2024 की मुख्य विशेषताओं की। पहली विशेषता तो ये है कि आयकर में कोई बदलाव नहीं है। अप्रैल मई 2024 में आगामी आम चुनावों के कारण आप जानते हैं कि देश का लोकसभा का चुनाव 2 अप्रैल और मई महीने में होने जा रहा है। 2024 में नई सरकार चुनकर आएगी के कारण वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए मौजूदा कर संरचना को बनाए रखने पर केंद्रित है। कुछ राहतों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। विशिष्ट क्षेत्रों या करदाताओं की श्रेणियों के लिए कुछ छोटी कर राहतें इसमें शामिल की गई हैं। आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उपाय किए गए हैं। आप देख रहे हैं कि इस समय देश पूरी तरह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना चाहता है, विशेष करके अवसंरचना का विकास लगातार हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट चाहे वो सड़कों के निर्माण के रूप में या बड़े-बड़े पुलों का निर्माण हो रहा है। उदाहरण के रूप में अभी मुंबई में अटल सेतु का निर्माण किया गया है। एशिया का सबसे बड़ा समुद्री पुल माना जा रहा है अटल सेतु को। और आप देख रहे हैं पर्वतमाला योजना के अंतर्गत जो रोप वे का निर्माण हो रहा है पर्वतीय राज्यों में, ये सब अवसंरचना के विकास को दिखाता है। फिर निवेश को बढ़ावा देने में सरकार फोकस कर रही है, इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने में कर रही है ध्यान केंद्रित, व्यापार करने में सुगमता पर ध्यान केंद्रित कर रही, ईज ऑफ डूइंग के सुधारों के प्रावधान को शामिल कर रही है। और क्या विशेषताएं हैं? राजकोषीय समेकन, फिस्कल कंसोलिडेशन कर रही है। सरकार का लक्ष्य खर्च को नियंत्रित करके राजस्व बढ़ाने के उपायों का प्रस्ताव करके राजकोषीय घाटे को कम करना है। साथियों, टीओडी के अंक को आज यहीं पर समाप्त करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट अंक में कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक जुड़े रहिए next ias Hindi के साथ। धन्यवाद।